Hmm. Good evening everyone. I am Nutan Sharma. Today I am here to give the information on the medical topic. जो स्टूडेंट्स मेडिकल लाइन में जाना चाहते हैं, जिनके पास पीसीबी है और वो MBBS, BDS, BAMS करना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं ये वीडियो जनरेट कर रही हूँ। और ये इस पे जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो दिल्ली काउंसलिंग से रिलेटेड रहेगा कि दिल्ली में आप किस तरह से पार्टिसिपेशन कर सकते हैं, कौन-कौन से कॉलेजेस आपके mbbs के लिए रहेंगे, कौन से कॉलेजेस आपके बीडीएस, बीएएमएस के लिए रहेंगे। और इसके साथ-साथ हम जो बात करेंगे वो आर्मी कॉलेज की करेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के डाउट्स आ रहे हैं कि उनका आर्मी कोटा है तो वो किस तरह से उसमें पार्टिसिपेशन करें। तो इसके लिए हम स्टार्ट करते हैं दिल्ली mbbs प्रोसेस 2025। इसके लिए आपको भी पता है कि नीट की प्रिपरेशन आप लोगों ने स्टार्ट कर ही दी होगी। जैसे जैसे आपकी नीट की प्रिपरेशन चलेगी, साइड बाई आपके रजिस्ट्रेशंस भी ओपन स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि कुछ रजिस्ट्रेशन नीट के पहले ओपन होते हैं, कुछ नीट के बाद ओपन होते हैं। उसके लिए आपको बिल्कुल, अ, केयरफुल होकर चलना पड़ेगा। प्रिपरेशन के साथ साथ रजिस्ट्रेशंस पर भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो यहाँ हम बात करते हैं कोर्स की, कि अगर आपके पास पीसीबी है ट्वेल्थ में और आप कोर्स पे जाना चाहते हो तो कौन-कौन से कोर्सेज आप ऑप्ट कर सकते हो। नीट बेस्ड कोर्सेज हैं ये। अगर आप नीट का एग्जाम देंगे तभी आप इन कोर्सेज के लिए एलिजिबल होंगे। तो उन कोर्स की बात करते हैं। तो कोर्स है फर्स्ट is mbbs, BAMS जो आपका आयुर्वेदा है, बीएचएमएस जो होम्योपैथिक है, बीडीएस आपको मालूम ही है, डेंटल के लिए अगर आपको जाना है तो फिर आप इस कोर्स को भी ऑप्ट कर सकते हो। ये सारे कोर्सेज नीट बेस्ड रहेंगे आपके। और mbbs के लिए अगर आप जाते हैं तो इसकी फुल फॉर्म यहाँ पर बताई गई है, इसे bachelor of medicine and bachelor of surgery. अगर mbbs आप ऑप्ट करते हो तो ये इसकी फुल फॉर्म है। बीडीएस की फुल फॉर्म है बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी, इसको आप ले सकते हैं। BAMS bachelor of Ayurveda medicine and surgery, ये बहुत, ये भी बहुत अच्छा कोर्स है। नेक्स्ट है हमारा BHMS bachelors of degree in homeopathy. अगर होम्योपैथी में आपको जाना है तो आप ये ऑप्ट करके चल सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है आपकी, इस चीज़ पे बात करेंगे। अगर आप MBBS, BDS, BAMS, BHMS जैसे कोर्सेज को कवर करना चाहते हैं तो एलिजिबिलिटी जो आपकी रहेगी वो ये रहेगी। First is candidate must have pass twelfth class examination in the subject of physics, chemistry, bio and biotechnology. इसमें आप, आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो या बायोटेक्नोलॉजी होना चाहिए। इंग्लिश आपका होना चाहिए, कोर, इलेक्टिव या फंक्शनल, कुछ किसी भी, अ, टाइप से आपका हो सकता है, बट इंग्लिश आपकी मस्ट है। Must have obtain a minimum 50% marks together in physics, chemistry and bio. इन तीनों में आपके 50% एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए और सेपरेटली आपको इसको क्लियर भी करना है।
इसके अलावा अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एस सी, एस टी या ओ बी सी, तो आपको रिलैक्सेशन इसमें मिल जाता है, तो आप 40% पे भी अप्लाई कर सकते हैं for the NEET. Admission criteria, all the candidate must appear in the national eligibility cum entrance test, यानी नीट का एग्जाम आपको देना कंपलसरी है। अंडर ग्रेजुएट ऑफ 2025 में जो नीट कंडक्ट होगा वो एग्जाम आपने देना है। नेक्स्ट हम बात करें, जैसे मैंने आपको बोला था कि कॉलेजेस की बात करेंगे इसमें, तो कॉलेजेस जो mbbs के हैं वो यहाँ पर शो हुए हुए हैं। First is army college of medical science, ये दिल्ली का कॉलेज है, दिल्ली में सिचुएटेड है, इसको आप कवर कर सकते हैं। Doctor B S A hospital medical and college जो रोहिणी में है, इसको आप कवर कर सकते हो। N D M C medical college Hindu Rao hospital, ये भी आप कवर कर सकते हो। वी एम एम सी जो सफदरजंग, अ, एंड सफदरजंग से एफिलेटेड है, उसको भी आप कवर कर सकते हो। Atal Bihari Vajpayee institute of medical and science, इसको आप कवर कर सकते हो। और इसी तरह से इसमें आपको ऑल इंडिया, अगर आप वी एम सी सी के लिए जा रहे हो तो ऑल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा आप से रजिस्टर्ड कर सकते हो एमसीसी की काउंसलिंग के थ्रू, यानी जो ऑल इंडिया काउंसलिंग है उसके थ्रू आप इन कॉलेजेस को कवर कर सकते हैं। इसमें कुछ कॉलेज डीयू से, अम, जाएंगे और कुछ आईपीयू से जाएंगे, कुछ आपके ऑल इंडिया काउंसलिंग से पार्ट लेते हैं और कुछ आप अपनी सेपरेट काउंसलिंग से भी जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा आर्मी कॉलेज। अगर आर्मी कॉलेज की बात करें तो ये एक कॉलेज है जिसके अंदर कुछ कोटा, कोटाज आपको मिलते हैं अगर आप आर्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं तो। इसमें आपका यहाँ शो हुआ है A C M S is for the children of the eligible for serving army personnel, ex army personnel and the war widows and widows of army. यानी कि ए सी एम एस कॉलेज जो आर्मी कॉलेज है, जो बहुत टॉप कॉलेज माना जाता है, इस कॉलेज में अगर आपको एडमिशन लेना है तो इसमें कुछ कैटेगरीज आपको रिजर्व रहती हैं, वो उनकी रहती हैं जो आर्मी पर्सनल है, एक्स आर्मी पर्सनल है, या फिर उन्होंने वहाँ पे पहले सर्व किया है, या फिर वॉर विडोज हैं अगर, तो उन, उनके बच्चे भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Children of serving army personnel, children of ex-army personnel who have taken discharge with the minimum of 10 years of continuous service in the army. और इसके लिए ये एक कंडीशन है कि आपने 10 इयर्स ऑलमोस्ट आर्मी को दिए होने चाहिए, वहां पर आपने सर्व किया होना चाहिए ऑलमोस्ट 10 इयर्स, तब आप इस कैटेगरी में काउंट होते हैं। Children, uh, children of ex-army personnel guaranteed awarded regular pension, family pension, liberalized family pension, disability pension at the time of their, uh, demise.
and discharge और रिलीज। ये सारी चीज़ें जो इसमें बताई गई हैं, ये ये बताई गई हैं कि चिल्ड्रन जो एक्स आर्मी पर्सनल के हैं, जिनको कोई अवार्ड मिला है, कोई रेगुलर पेंशन है उनकी या फैमिली पेंशन जिनकी बनी हुई है, वो इस कैटेगरी के अंदर आ सकते हैं। और जिन्होंने यहाँ पर सर्व किया है, जिनका कोई डिमाइज या कोई मिस हैपनिंग जिनके साथ हुई है आर्मी में रहते हुए, और या फिर वो वहाँ से डिस्चार्ज हुए हैं, रिलीज हुए हैं सर्विस को कंप्लीट करके, वो सारे आ, उनके बच्चे जो हैं वो इस कैटेगरी में काउंट होते हैं और वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और अगर कोई डिसेबिलिटी की भी पेंशन ले रहा है इस आर्मी में सर्व करते हुए या उसके बाद, तो भी उनके जो चिल्ड्रंस हैं जो भी, वो भी उसमें पार्ट ले सकते हैं इस कॉलेज के लिए। Additional documents required to be the proceed in the original along with a photocopy at the time of counseling and admission to ACMS. यहाँ पर जो शो किया गया है वो डॉक्यूमेंट शो किए गए हैं कि जो इस कैटेगरी में अपना नीट का फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इस कैटेगरी से जाना चाहते हैं और ACMS में पार्ट लेना चाहते हैं, आर्मी मेडिकल कॉलेज में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए जो सर्टिफिकेट मांगे गए हैं वो ये हैं, आप एक बार देख लीजिए। प्रूफ ऑफ एलिजिबल कैटेगरी कि आप उस कैटेगरी में आते हैं या नहीं आते हैं, इसका एक प्रूफ होता है, कैटेगरी प्रूफ, वो आपके पास है या नहीं है। Original and photocopy of PPO service, अगर आपने सर्विस की है तो पीपीओ सर्टिफिकेट एक जनरेट होता है, वो आपके पास है, उसको आप यूज कर सकते हो। कोई रिकॉर्ड, डिस्चार्ज बुक या आइडेंटिटी कार्ड अगर आपके पास है, या फिर सर्विंग सर्टिफिकेट आपके पास है, या डिपेंडेंट कार्ड आपके पास है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। विलिंगनेस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। चिल्ड्रंस ऑफ एयरफोर्स, ये मैं आपको बता दूं कि ये मैं क्यों बता रही हूँ कि childrens of air force, navy, paramilitary forces like CRPF, BSF, ITBP और CISF, Assam rifles और GREF and DSC are not eligible for the admission in ACMS. ACMS यानी आर्मी की आर्मी कॉलेज में अगर आप इन डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। ये चीज़ यहाँ पर क्लियर की गई है। For the PWD category reservation shall be followed as per as government norm. और अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो गवर्नमेंट की जो नॉर्म्स होगी उसी के अकॉर्डिंग फॉलो करके आपको चलना पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग जो भी रूल्स रेगुलेशंस होंगे उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर सीट्स की अवेलेबिलिटी शो होगी। नेक्स्ट है बीडीएस कॉलेज। बीडीएस कॉलेज की बात करें तो सबसे टॉप कॉलेज जो दिल्ली का आता है वो है ESIC dental college and hospital, जो यहाँ पर शो हुआ हुआ है, आप देखिए।
रोहिणी में है। B H M S college list, अगर बी एच, अगर ये बी डी एस कॉलेज है ई एस आई सी, और नेक्स्ट है हमारा B H M S college. B H M S college जो दिल्ली के अंदर है वो वो है doctor B R Sur homeopathic and medical college and the hospital and research centre जो नानकपुरा मोतीबाग न्यू दिल्ली में है। तो ये आप कवर कर सकते हैं I P U के थ्रू बी एच एम एस का कॉलेज। एक है बी ए एम एस कॉलेज जो है चौधरी ब्रह्म प्रकाश आयुर्वेदा एंड चरक संस्थान, खेरा डाबर, नजफगढ़। ये नजफगढ़ में सिचुएटेड है इन दिल्ली और ये बी ए एम एस का कॉलेज है, इसको भी आप कवर कर सकते हो। ये भी आपको नीट के स्कोर पर ही एडमिशन प्रोवाइड करता है, जिसके लिए आपको इनकी पर्टिकुलर काउंसलिंग के थ्रू ही जाना पड़ता है। यहाँ पर शो किया हो गया है कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो B D S, B M S या बी एच एम एस से अलग या एम बी बी एस से अलग कोर्स करना चाहते हैं, तो बी एस सी नर्सिंग को ऑप्ट करते हैं। और बी एस सी नर्सिंग के जो कॉलेजेस सिचुएटेड हैं इन दिल्ली वो यहाँ पर शो किए गए हैं, वो आप एक बार देख लीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं बी एस सी नर्सिंग में जाने के लिए तो। तो Lakshmi Bai Batra college of nursing एक ये आप ले सकते हैं जो तुगलकाबाद में है। सेंट स्टीफन कॉलेज आप ले सकते हैं। College of nursing V M M C Safdarjung hospital new Delhi, इसको आप कवर कर सकते हो। School of nursing Hindu Rao hospital north Delhi, इसको भी आप कवर कर सकते हो। College of nursing Kasturba hospital north Delhi में सिचुएटेड है, इसको आप कवर कर सकते हो। College of nursing doctor Ram Manohar Lohia hospital new Delhi, इसको भी आप कवर कर सकते हैं बीएससी नर्सिंग के लिए। अगर आप जाना चाहते हैं तो बीएससी नर्सिंग का भी अपना एडमिशन का क्राइटेरिया रहता है। कुछ इंस्टीट्यूशंस अपने सेल्फ एग्जाम पे एडमिशन देते हैं, कुछ नीट बेस्ड आपको लेते हैं एडमिशन, उनकी काउंसलिंग नीट से चलती है, कुछ की काउंसलिंग एमसीसी के थ्रू जाती है, कुछ की खुद की सेपरेट काउंसलिंग होती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कौन सी काउंसलिंग किस इंस्टीट्यूशन की कैसे रन होने वाली है और किस काउंसलिंग के थ्रू आपको वहाँ जाना है, कब रजिस्ट्रेशन करने हैं, तो सारी चीज़ों को आपको ध्यान से रखकर चलना है। और इसकी डीपली इंफॉर्मेशन अगर इन कोर्सेज से रिलेटेड आपको चाहिए तो आप हमारे सेंटर भी विजिट कर सकते हैं। Paschim Vihar हमारा सेंटर है SCHOOL OF ENTRANCE के नेम से, तो अपना स्लॉट आप गिवन नंबर पे बुक करके यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। University of Delhi faculty of medical science, आपने इसके इस यूनिवर्सिटी के बारे में बहुत सुना होगा, ये भी दिल्ली की एक बेस्ट यूनिवर्सिटी है। ये हमारे को जो कोर्स ऑफर करती है वो यहाँ शो हुए हैं, M B B S, B D S, B M S, B U M S, B H M S आपको कोर्सेज मिल जाएंगे।
और इसमें जो चलता है वो 85 परसेंट कोटे से भी आप दिल्ली में एडमिशन ले सकते हैं और जो अदर स्टेट से आएंगे वो यहाँ पर 15 परसेंट कोटे में आते हैं। यानी कि दिल्ली के स्टूडेंट्स को बेनिफिट सबसे ज़्यादा होता है क्योंकि वो उनको यहाँ पर क्लियरली 85 परसेंट सीट्स की अवेलेबिलिटी रहती है। तो ये भी आपके डीयू के कॉलेज के अंडर में आता है, तो आप इस कॉलेज के लिए भी अगर जाना चाहते हैं तो इसका भी प्रोसीजर अलग से रहता है और ये भी आपको नीट के एग्ज़ाम के थ्रू ही, नीट के रैंक के थ्रू ही आपको एडमिशन देता है। नेक्स्ट है हमारा under graduate course. Under graduate course कौन कौन से हैं, कौन से कॉलेज में है, ये यहाँ शो किया गया है। MBBS BDS course in the following college. अगर एमबीबीएस और बीडीएस की बात करें तो इन कॉलेजेस में आपको दिल्ली के अंदर एमबीबीएस और बीडीएस दोनों कोर्स मिल जाएंगे। फर्स्ट है Lady Hardinge medical college. Lady Hardinge जो कॉलेज है वो गर्ल्स के लिए है, तो इसमें आपको 85 परसेंट सीट्स के साथ साथ गर्ल्स की भी सीट्स रिजर्व्स हैं, या ये समझ सकते हैं कि इसमें कंपटीशन आपका कम रहने वाला है क्योंकि ये यहाँ पर गर्ल्स की सीटें अवेलेबल हैं, तो आपको ये जो गर्ल चाइल्ड हैं उनको ये लेकर चलना चाहिए, जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए यहाँ पर बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा। मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज है एक हमारा एमबीबीएस का, उसको आप कवर कर सकते हो। University college of the medical UCMS college है जो डीयू का कॉलेज है, इसको आप कवर कर सकते हो। और ये अगेन इस, ये रिपीट हो गया है, Maulana Azad institute of dental and sciences जो आपका बीडीएस के लिए है, तो इसको भी आप कवर कर सकते हो। नेक्स्ट की हम बात करें तो eligibility criteria of admission criteria क्या रहने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी इनके इसके लिए होनी चाहिए, वो यहाँ पर शो किया गया है। तो यहाँ पर वही है, candidate must have pass twelfth examination, PCB उनके पास होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट उनके ट्वेल्थ में होने चाहिए, कैटेगरीज में फोर्टी परसेंट आपको मिल सकता है और इसके लिए नीट का एग्ज़ाम देना आपका कंपलसरी है। डॉक्यूमेंट लिस्ट क्या रहने वाली है वो यहाँ शो की गई है। इसमें आपकी वही है, टेंथ की passing certificate, tenth marksheet, eleventh marksheet, twelfth marksheet, twelfth certificate, migration, transfer certificate, anti ragging certificate, bonafide, gap certificate, card certificate, domicile है, सिंगल गर्ल चाइल्ड है, आपके फोटोज किस साइज़ के होनी चाहिए वो शो किए हुए हैं, माइनॉरिटी सर्टिफिकेट आपके पास अगर आप किसी minority, Jain minority, Sikh minority, Muslim minority से बिलोंग करते हैं तो वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अपेंडिक्स होनी चाहिए आपके पास, अगर आप किसी भी S C, S C, W S, O B C, N C L से आप अगर बिलोंग करते हो तो उसके लिए अपेंडिक्स आपके पास होनी चाहिए। वो अपेंडिक्स कब यूज़ होंगी, कैसे होंगी, वो सारी चीज़ों को आपको डिटेलिंग में ध्यान रख के चलना है।
आज हमने बात की MBBS, BDS, army college eligibility के बारे में, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। इससे ज़्यादा डीपली इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो आप हमारे सेंटर पे विजिट करिए। Thank you so much.